सबसे पहले आदिकालीन लौकिक साहित्य में एक रचना आती है जिसका नाम है ढोला मारूरा दूहा। ठीक है, तो यहाँ पर लौकिक साहित्य की सबसे मोस्ट इंपॉर्टेंट रचना जो है आदिकाल में इसको माना जाता है। लौकिक साहित्य से हम समझते हैं कि जो लोक साहित्य है, है ना, आदिकाल में। हालांकि ये ज्यादा यहाँ पर नहीं मिलती हमें इसकी रचनाएं आदिकालीन लौकिक साहित्य के अंतर्गत, लेकिन एक जो रचना मिलती है देखना वो है ढोला मारूरा दूहा। ठीक है, इसके रचनाकार जो थे, मूल रचनाकार अगर पूछा जाए तो ये है कल्लोल कवि। ठीक है, मूल रचनाकार इसके कल्लोल कवि हैं और इसका समय 1473 आचार्य रामचंद्र शुक्ल ने माना था। ठीक है, एक तो ये बात याद रख लेनी है। बाद में एक जैन कवि हुए हैं जिसका नाम था कुशल लाभ। कुशल लाभ, इन्होंने इसमें क्या किया, 1561 में इन्होंने कुछ और पदों को इसमें जोड़ा था। ठीक है, इसलिए कुछ लोग जो है कुशल लाभ को भी इसका रचनाकार मानते हैं। अब यहाँ पर प्रश्न कैसे पूछा गया है वो डिपेंड करेगा, है ना, तो उत्तर आप उस हिसाब से देंगे फिर। हालांकि मूल जो रचनाकार हैं वो आपको याद रख लेना है कि मूल रचनाकार जो है वो कल्लोल कवि है और बाद में कुशल लाभ ने इसमें कुछ और पदों को जोड़ा था, इसलिए कुशल लाभ को भी कुछ रचनाकार इनका कुछ साहित्यकार या विद्वान जो है ये मानते हैं कि कुशल लाभ ही इस ढोला मारूरा दूहा के रचनाकार रहे हैं। ठीक है, तो ये बात याद रख लेनी है। किस शैली में लिखी गई थी ये, तो ये आपको डिंगल शैली में मिलती है, याद रख लेना है। इसकी जो शैली थी वो कौन सी थी, डिंगल शैली में रची गई ये रचना है। साथ ही साथ आपको याद रख लेना है कि <clears throat> इसमें जो आपके <clears throat> तीन विद्वान रहे हैं उनका बहुत ज्यादा योगदान माना जाता है इस रचना को प्रकाशित करवाने में या संपादित करवाने करने में। ठीक है, तो एक थे राम सिंह और एक थे सूर्य करण पार, पारीक श्री नरोत्तम स्वामी। लेकिन इतना डिटेल्ड आपको नहीं पूछा जाएगा, आपको सिंपली इतना ही पूछा जाता है देखना कि जो आपका ढोला मारूरा दूहा थी ये इसके मूल रचनाकार कौन है, तो वो हो जाएंगे कल्लोल कवि। बाद में किसने इसके पदों को जोड़ा तो वो हो जाएंगे कुशल लाभ। ठीक है, अब इसके जो प्रमुख पात्र थे ये बड़े इंपॉर्टेंट हैं देखना, इसको पूछा जा सकता है देखना, इसको ध्यान में रखिएगा। इसमें कौन कौन से प्रमुख पात्र आते हैं इनको आपने याद रख लेना है कि इसमें जयपुर के कछवाहा वंश के, कछवाहा वंश के शासक राजा नल का पुत्र आता है इसमें, राजा नल का पुत्र राजकुमार ढोला, क्या नाम होता है इसका देखना, ढोला जो है इसका नायक है। और नायिका इसकी कौन सी है, इसको भी लिखिएगा, नायिका कौन हो जाती है इसमें, पुगल, पुगल राज्य यानी कि बीकानेर, पुगल का मतलब है यहाँ पर बीकानेर, इसको याद रखिएगा, पुगल यानी कि बीकानेर के राजा पिंगल की पुत्री, तो इन दोनों की ये कथा है। इसका नाम था मारवणी या मारू कहते थे इसको, मारवणी, इसे मारू के नाम से भी जाना जाता था, ठीक है। एक थी इसमें सहनायिका जिसका नाम था मालवा की राजकुमारी मालवणी। ये दो इसमें क्या रहे, ये तीन जो हैं इसमें मुख्य पात्र हैं जिनके इर्द गिर्द पूरी की पूरी स्टोरी घूमती है। और ये राजस्थान की एक घटना है देखना, या घटना या यूं कहें कि एक कथा है, जिसमें क्या होता है कि भाई ये जो ढोला और मारू है, इन दोनों का ही बचपन में विवाह कर दिया जाता है। लेकिन जैसे जैसे ये बड़े होते हैं, महज उस वक्त मारवणी जो है वो डेढ़ वर्ष की होती है और ढोला जो है तीन वर्ष की आयु उनकी होती है जिस वक्त इनका विवाह जो है वो निश्चित कर दिया जाता है। लेकिन जैसे जैसे ये बड़ा होते जाते हैं और ये एक दूसरे को भूल जाते हैं, ढोला जो है मारवणी को भूल जाता है और वो मालवणी से क्या कर देता है, मालवणी की ओर जो है वो आ, मतलब आकर्षित होता है और उसके साथ विवाह कर लेता है, ठीक है। लेकिन जैसे मालवणी को ये पता चलता है, सॉरी मारवणी को ये पता चलता है भाई कि ढोला जो है वो उसे भूल चुका है और उसने विवाह दूसरा कर लिया है, तो वो क्या कर देती है, उसके पास बहुत सारे मैसेजेस या संदेश जो है वो भेजती है, ठीक है। तो इसमें आपको याद रख लेना है कि ये जो कथा है ये प्रेम पर आधारित ही काव्य माना जाता है देखना, और मूल रूप से ये दोहों में ही लिखी गई है, ठीक है। एंड श्रृंगार रस का इसमें परिपाक हुआ है, संयोग और वियोग दोनों ही पक्ष इसमें देखने को मिलते हैं, ठीक है। तो जब मालवणी को के साथ वो रहता है और मारवणी को ये पता चलता है तो वो उसके पास बहुत संदेश देती है, लेकिन मालवणी उसके पास, राजा के पास कोई भी संदेश पहुंचने नहीं देती ढोला के पास, ठीक है। और ये मारू परे परेशान हो जाती है कि भाई इतने सारे संदेश मैंने भेजे हैं, राजा जो है मेरा रिप्लाई ही नहीं कर रहा है। और वो रिप्लाई करता कहाँ से, क्योंकि मालवणी तो उसके पास उनको संदेशों को पहुंचने ही नहीं देती, वो बीच में ही उन पत्रों को पढ़ लेती थी और उससे छुपा देती थी। एक दिन जैसे तैसे राजा के पास एक पत्र मिल जाता है और वो उसको जब पढ़ता है तो तब उसे अपने पुराने प्रेम की याद आती है और वो फिर उसे ले आने के लिए बहुत सारा प्रयत्न करता है। तो लगभग छह महीने के आसपास का समय उसे लग जाता है उसको ढूंढने में, और जब वो वापस उसको ढूंढ के ले आता है तो फिर वो तीनों जो है वो खुशी खुशी रहने लगते हैं, ठीक है। तो इस चीज का वर्णन इसमें रहेगा, ठीक है। तो ये आपने याद रख लेना है, देखना ये महत्वपूर्ण है, तो इसको याद रखिएगा। तो अगर आप ऐसा पूछा जाए कि ढोला मारूरा दूहा जो है वो राजस्थान के किस क्षेत्र में अत्यंत लोकप्रिय रही है, तो याद रख लेना है बीकानेर में लोकप्रिय रही। एंड साथ ही साथ यहाँ पर याद रख लेना है कि ये जो ढोला मारूरा दूहा है इसको मतलब आदिकाल की सर्वश्रेष्ठ लोक साहित्य की रचना माना जाता है, ठीक है। इसके अलावा यहाँ पर vidyapati और ameer khusro दो अन्य लेखक हुए हैं जिनकी कुछ एक जो बातें हैं या कुछ एक रचनाएं जो हैं वो आपको याद रखनी है। वो दोनों ही बहुत महत्वपूर्ण नाम है देखना, ये ameer khusro और vidyapati, अक्सर एग्जाम में इनसे ही प्रश्न जो है वो पूछे जाते हैं, ठीक है, ameer khusro और vidyapati से। लेकिन ढोला मारूरा दूहा को जरूर याद रखें, ये भी एक रचना जो है यहाँ पर महत्वपूर्ण है आदिकालीन लोक साहित्य की, ठीक है। तो अब हमारे पास जो आखिरी टॉपिक है देखना, ये है आपका ameer khusro और vidyapati ही। इसमें एक चीज याद रखनी है आपको, आचार्य रामचंद्र शुक्ल ने ameer khusro और vidyapati इन दोनों को आदिकालीन फुटकल रचनाकारों में स्थान दिया है। कैसे रचनाकार हैं ये? फुटकल, फुटकल यानी कि छिटपुट जो रचनाकार हैं उनमें इनको स्थान मिला है, ठीक है, ये चीज याद रखिए। सबसे पहले यहाँ पर है ameer khusro. अगर हम जन्म वर्ष के आधार पर देखें तो ameer khusro का जो समय था इसको आप थोड़ा सा याद रखिएगा, 1253 से लेकर के 1325, कई जगह ये 1255 से लेकर के 1300 आपका 26 के आसपास आ जाता है, कई जगह 24 लिखा है, कई जगह 25 है। मोटे तौर पर आपको इनका जो समय है वो यही याद रख लेना है कि 1253 से लेकर के 1325 के बीच का जो समय माना जाता है यही ameer khusro का समय रहा। जन्म स्थान था इनका उत्तर प्रदेश के एटा जिले का पटियाली गांव। ये भी कई बार पूछा जाता है, देखना, इसको याद रखिएगा। मूल नाम था इनका अबुल हसन यमीनुद्दीन ameer khusro. बहुत सारे लोग यहाँ पर अब्दुल हसन कर लेते हैं, अब्दुल नहीं था, इसका मूल नाम है अबुल हसन यमीनुद्दीन ameer khusro, ठीक है। ये प्रश्न आया हुआ है पुराने पेपर में, इसको याद रखिए। सामान्य परिचय में ameer khusro का नाम ही पूछा जाता है देखना ज्यादातर समय, और इसको आप ऐसे ही याद रखेंगे कि ये क्या है, अबुल हसन यमीनुद्दीन ameer khusro रहा। पिता का नाम था सैफुद्दीन महमूद, ये भी जरूरी नाम हो सकता है देखना। गुरु जो मोस्ट इंपॉर्टेंट है इसके देखना ameer khusro के, वो है निजामुद्दीन औलिया, इसको आप जरूर याद रखिए, है ना, <clears throat> Nizamuddin औलिया। निजामुद्दीन औलिया से माना जाता है कि इन्हें विशेष लगाव था और इन्हें इनसे ये बहुत ज़्यादा प्रेम भी करते थे और माना ये जाता है कि अ, ameer khusro की मृत्यु भी गुरु के वियोग के कारण ही हुई है। ठीक है, कि जब गुरु की मृत्यु हुई थी उसके कुछ ही समय बाद इनकी भी मृत्यु हुई, ऐसा माना जाता है। निजामुद्दीन औलिया को लेकर के इन्होंने एक पंक्ति कही थी जब इनकी मृत्यु हुई, गोरी सोवे सेज पर मुख पर डारे केस, चल khusro घर आपने रैन भई चहु देश। ये वाली पंक्ति इसने अपने गुरु निजामुद्दीन औलिया की मृत्यु पर ही कही थी। ठीक है, इसको आप याद रखेंगे। ओके, दूसरी तरफ आपको याद रख लेना है कि इसकी प्रसिद्ध पंक्ति कौन सी रही khusro की, चमन तूतिये हिंदुम और रास्त पुरसी और रास्त पुरसी जे मन हिंदू पुरुष नाज गोयम। तो ये यहाँ पर क्या कहते हैं देखना कि चमन तूतिये हिंदुम और रास्त पुरसी, अगर तुम वास्तव में मुझसे कुछ पूछना चाहते हो तो किसमें पूछिए, हिंदी में पूछिए, जिसमें मैं तुम्हें कुछ नायाब चीजें बता सकूं। तो ये हिंदुई शब्द जो दिया है ameer khusro ने ही दिया है, देखना इसको आप याद रखिएगा, है ना, कि ये हिंदी के पक्षधर माने जाते हैं। इसे इस्लामी और भारतीय संस्कृति का जो आप एक तरीके से कह सकते हैं कि इन्होंने इसको समन्वय बिठाया है इस्लामी और भारतीय संस्कृति में ameer khusro ने। ठीक है, तो ये नाम जरूरी नाम है देखना, ameer khusro, इसको इस तरीके से भी कहा जाता है। हाँ, भारतीय और इस्लामी संस्कृति का प्रथम कवि ameer khusro ही कहलाया जाएगा। इसके अलावा आपको याद रख लेना है ameer khusro के बारे में कुछ अन्य चीजें, इनकी उपाधियां, जहां से प्रश्न आपको पूछा जा सकता है। ठीक है, सबसे पहले इनका नाम अबुल हसन यमीनुद्दीन था, लेकिन इसके अलावा इन्हें khusro सुखन की जो उपाधि मिली थी, देखना एक उपाधि इनको मिली पहले, कौन सी, khusro सुखन, ये नाम आपको याद रख लेना है। ये उपाधि इन्हें सबसे पहले मिली थी जब ये 12 वर्ष की अल्पायु में थे। 12 वर्ष की आयु में ही इन्हें khusro सुखन की उपाधि, जो एक, एक व्यक्ति हुए हैं ख्वाजा इज्जुद्दीन, इसका नाम याद रख लेना है, ख्वाजा इज्जुद्दीन, इनके द्वारा जो है इसको ये उपाधि प्रदान की गई थी khusro सुखन की, जो महज 12 वर्ष की आयु में ही इन्हें प्रदान की गई थी। ठीक है, इसके अलावा इन्हें और भी जो संज्ञाएं दी गई हैं देखना, उनको भी थोड़ा सा देखिएगा। सबसे पहले इसको देख लीजिए, बाकी बाद में देखते हैं। यहाँ पर लिखा है देखिए, तोताई हिंद भी इसको कहा गया है, ये इन्होंने स्वयं भी कहा था और अलाउद्दीन खिलजी ने भी कहा था। मुल्क शुअरा की उपाधि इन्होंने कैकुबाद में इन्हें दी थी, ये बात भी याद रख लेना है। कवियों का कवि भी इसे कहा जाता है और कवियों का राजकुमार भी कहा जाता है और ये उपाधियां इसको डॉक्टर ईश्वरी प्रसाद ने दी थी, ठीक है। एंड हिंदुस्तान की ये तूती है, ये वाला प्रश्न भी कई बार पूछा जाता है देखना कि किस आदिकालीन कवि को हिंदुस्तान की तूती कहा जाता है, तो याद रख लेना है तूती हिंद यानी कि ameer khusro, ठीक है, ये बात भी याद रखिएगा। अब बात आती है कि ameer khusro दरबारी कवियों में शामिल कवि माने जाते हैं और दरबारी कवियों में इनको शामिल किसने किया था? ये बलबन ने इनको दरबारी कवियों में शामिल किया। ये प्रश्न इंपॉर्टेंट हो सकता है देखना। और माना यह जाता है कि बलबन समेत ग्यारह शासकों का सिंहासन आरोहण देखने वाले एकमात्र कवि ameer khusro ही थे। तो इन्होंने अपने समय में क्या किया, बारह शासकों का शासन जो है वो इन्होंने देखा था। ये बात इनके बारे में महत्वपूर्ण है देखना, कई बार ये प्रश्न पूछा गया है कि कौन से आदिकालीन ऐसे कवि रहे जिन्होंने अपने समय में बारह शासकों का शासन देखा था, ठीक है। तो ये बात आपको याद रख लेनी है, ये है ameer khusro ही, ठीक है। खड़ी बोली हिंदी के ये प्रथम कवि माने जाते हैं देखना, ये आपने पहले भी पढ़ा था जब हम हिंदी के विकास क्रम की बात कर रहे थे, तो खड़ी बोली हिंदी का आदि कवि इसे कहा जाता है, ठीक है, ये बात याद रखिएगा। पहेलियों के रचना पहेलियों की रचना इन्होंने मनोरंजन के लिए की है। ये वाला प्रश्न भी पूछा जाता है देखना इस तरीके से कि आदिकाल में मनोरंजन पूर्ण साहित्य किसने रचा, तो यहाँ पर आप याद रखेंगे कि आदिकाल में मनोरंजन पूर्ण साहित्य रचने का जो काम किया ये भी ameer khusro ने ही किया। एंड इन्होंने न सिर्फ पहेलियां लिखकर बल्कि दो सुखने और गजलें लिखकर भी क्या कर दिया, इस मतलब आदिकाल में मनोरंजन पूर्ण साहित्य की रचना की है, ठीक है, इसको याद रखिए। तबला और सितार जो वाद्य यंत्र रहे इनका इन्होंने आविष्कार भी किया है और ये दो चीजें भी इसके बारे में जरूरी है। मतलब ameer khusro से एक एक जो तथ्य है वो यहाँ पर इंपॉर्टेंट है, इन सबको आप यहाँ पर याद रखिएगा, ठीक है। अब हम आगे देखते हैं ameer khusro के रचना संसार के बारे में। ये तो सामान्य सा परिचय हो गया कि इनकी उपाधियां कौन सी रही। उपाधियों में मैंने आपको बता दिया, कवियों का कवि भी इसको कहा जाता है और कवियों का राजकुमार डॉक्टर ईश्वरी प्रसाद ने कहा। मुल्क शोरा यानी कि राष्ट्र कवि की उपाधि कैकुबाद ने दी थी। तूतीय हिंद इसने स्वयं भी कहा था और अलाउद्दीन खिलजी ने भी इन्हें तूताई हिंद कहा था, ठीक है। बलबन ने इन्हें दरबारी कवियों में शामिल किया, ठीक। khusro सुखन की उपाधि इनको ख्वाजा इज्जुद्दीन ने दी थी, वो भी इंपॉर्टेंट नाम है, उसको भी याद रखना पड़ेगा, ठीक है। तो ये हो गया इसका सामान्य सा परिचय ameer khusro का, जिसको आपको याद रखना पड़ेगा, है ना। तो मनोरंजन पूर्ण साहित्य इसने रचा है। ये वाला प्रश्न कई बार पूछा गया है एग्जाम में, देखना पुराने पेपर में अगर आप देखेंगे ऐसे ही प्रश्न आया है कि आदिकाल में मनोरंजन पूर्ण साहित्य की रचना किस लेखक के द्वारा हुई है। तो यहाँ पर आप इसी का नाम याद रखेंगे देखना कि ये ameer khusro ने मनोरंजन पूर्ण साहित्य जो है वो आदिकाल में रचा है, ठीक है। ये था ameer khusro का सामान्य परिचय। समय से रिलेटेड प्रश्न अगर आए तो यहाँ पर आपको याद यही रख लेना है कि तेरहवीं और चौदहवीं शताब्दी, अगर मोटे तौर पर पूछेंगे ना तो तेरहवीं और चौदहवीं शताब्दी होगा। एग्जैक्टली बारह सौ तिरपन से तेरह सौ पच्चीस ही है। हालाँकि एक दो वर्ष आगे पीछे ऊपर नीचे ये आपको हर एक बुक में मिलता रहेगा, ठीक है। तो ये आप यहाँ पर याद रखिएगा, ठीक। चलिए इसके अलावा अब हम देखते हैं यहाँ पर ameer khusro की कुछ अन्य चीजें या फिर इसके रचना संसार के बारे में कौन-कौन सी ऐसी बातें हैं जो आपको अब पूछी जा सकती है। हालाँकि इसकी रचनाएँ जो है वो उतनी ज्यादा जरूरी नहीं है, अगर आएगा प्रश्न तो भी आप उसको इजीली कर सकते हैं। चलिए देखते हैं क्या-क्या चीजें हैं इसमें, है ना। तो सबसे पहले यहाँ पर जानिए, कवियों में राजकुमार और महाकवि की उपाधि डॉक्टर ईश्वरी प्रसाद ने दी, ये मैंने आपको पहले ही बता दिया था। देखना, इन्होंने स्वयं की भाषा को हिंदुई या हिंदवी कहा है, ये भी हमने पहले ही देख लिया था, चमन तृतीय हिंदुम और राष्ट्रपुरुषी, है ना, जहाँ पर ये बात कहते हैं ये। तो यहीं से आपको याद रख लेना है कि इन्होंने अपनी भाषा को क्या कहा है, हिंदुई कहा या हिंदुई कहा है, ठीक है। इसके अलावा हिंद की भी कहा इन्होंने, ये भी आप याद रखिएगा, हिंद की, ये सारे नाम इन्होंने ही दिए हैं। और ये चीजें आपने पहले पढ़ी हैं कहाँ पर, जब आप भाषा के विकास क्रम की बात कर रहे थे वहाँ पर। बात अगर हम करें इनकी प्रमुख रचनाओं की, तो इसमें खालिक बारी है, पहेलियाँ हैं, मुकरियाँ हैं, दो सुखने हैं, गजलें इत्यादि इत्यादि। ये इनकी कुछ महत्वपूर्ण रचनाएँ मानी जाती हैं, इनको आप याद रखिएगा। इतिहास ग्रंथ इनका तारीख अलाई और तुगलकनामा रहा है। एक रचना और थी नुह सिपहर, ठीक है, नुह सिपहर, ये भी एक इसकी महत्वपूर्ण ग्रंथ माना जाता है देखना। एंड नजराना ए हिंद, इसको भी लिख लीजिएगा, नजराना ए हिंद, ये भी ameer khusro की रचनाएँ मानी जाती हैं, ठीक है। अब यहाँ पर आपको याद क्या रख लेना है, जो खालिक बारी थी देखना, ये इनका एक शब्दकोशीय ग्रंथ है, इसको भी हम पहले पढ़ चुके हैं भाषा वाले विकास क्रम में। तो खालिक बारी कैसी रचना थी इनकी, शब्दकोशीय ग्रंथ माना जाता है देखना, जिसमें तुर्की, अरबी, फारसी और हिंदी भाषा के जो पर्यायवाची शब्द है ना, उनको शामिल किया गया है। और साथ ही साथ हमने ये भी पीछे पढ़ा कि इसमें इन्होंने तीस बार जो है हिंदवी शब्द का इस्तेमाल और पाँच बार जो है हिंदी शब्द का इस्तेमाल भी किया था। और खालिक बारी की रचना इन्होंने ग्यासुद्दीन तुगलक के पुत्र को भाषा का ज्ञान देने के लिए ही लिखी थी, ये बात भी इंपॉर्टेंट है देखना। तो खालिक बारी रचना जो है ये मोस्ट इंपॉर्टेंट हो जाती है, शब्दकोशात्मक इसका ढांचा है और इसमें इन्होंने हिंदी, अरबी, फारसी और तुर्की जैसे शब्दों जैसी भाषा के जो पर्यायवाची शब्द हैं उनको इसमें शामिल इन्होंने किया है। और इसकी रचना इन्होंने गयासुद्दीन तुगलक के बेटे को क्या किया गया था, भाषा का ज्ञान देने के उद्देश्य से इसकी रचना रची है। और इसमें इसने 30 बार हिंदवी शब्द और 5 बार जो है वो हिंदी शब्द का इस्तेमाल किया था। ये चीज तो हम पहले भी पढ़ चुके थे, ठीक है, ये याद रखिएगा। फिर बात आती है इनकी एक रचना है देखिए नूह सिपर। अब इस नूह सिपर में कौन सी चीज है देखना, इसमें भारत की बोलियों के संबंध में विचार हुआ है। किस पर, ये भी आपको याद रख लेना है, बोलियों के संदर्भ में ये बात महत्वपूर्ण है देखना, इसको भी याद रखिए। तो ये भी बहुत जरूरी है कि किस रचना में इन्होंने भारत की बोलियों के संदर्भ में वर्णन किया है, तो याद रख लेना है नूह सिपर, ठीक है। एंड ये भी महत्वपूर्ण हो जाएगी रचना इसकी। इसके अलावा यहाँ पर कुछ अन्य जो चीजें हैं ameer khusro के बारे में कि पहेलियां तो आप सब लोग जानते हैं, पहेलियों से क्या अभिप्राय है देखना। और मुकरियां, मुकरियां का मतलब है कि पहले आ, कोई बात कहना और बाद में अपनी ही बात से मुकर जाना। मतलब आ, जैसे मान लीजिए ये इसको आप ऐसे ले सकते हैं कि <clears throat> जैसे वो ऐसे कहते हैं, देखना एक लाइन ऐसी है इसकी कि रात को वो मिलने आए, सुबह क्या है तड़के चला जाए। अब ये कहता है कि कौन, साजन? वो कहते हैं कि ना सखी साजन नहीं है, ये क्या है, तारा है। अब देखिए अपनी ही बात से मुकर गया। वैसे हमें पहले ये पता चल रहा है कि शाम को जो है वो साजन उससे मिलने आ रहा है, सुबह वो जल्दी चला जा रहा है, है इसका बिल्कुल एग्जैक्टली ऐसा मिलता है अर्थ। लेकिन वो सामने अपनी ही बात से मुकर जाता है और उसको घुमा के कहाँ ले जाता है कि नहीं मैं तो तारे की बात कर रही थी, ना सखी साजन नहीं तारा, ऐसे करके ये इसके जो जो पंक्तियां आती है उसको हम कहते हैं मुकरियां। दो सुखने जिनके दो पंक्तियां हैं उनका दोनों का एक ही अर्थ निकलता हो, या एक ही अर्थ का मतलब है कि जैसे दो पंक्तियों से देखिए, घोड़ा अड़ा क्यों पान सड़ा क्यों, ये दो पंक्तियां है ना, इन दोनों का एक ही अर्थ है। घोड़ा अड़ा क्यों पान सड़ा क्यों, क्योंकि वो मुड़ा नहीं था, ठीक है, मुड़ा नहीं गया तो घोड़ा अड़ा और जो पान सड़ गया, ठीक है, ये बात याद रख लेना है, ठीक है, तो उसको याद रखिए। तो ये हो गया दो सुखने, गजलें तो आप जानते ही हैं, है ना। तो पहेलियां, मुकरियां और दो सुखने, गजलों इत्यादि के लिए जो है वो किसको माना जाता है, ameer khusro को माना जाता है। कई बार ये प्रश्न पूछा गया है, देखना दो सुखने, गजलों इत्यादि का जो की जो रचना है वो किसने की थी, तो आपको सिंपली याद रख लेना है कि ये ameer khusro ने की है, ठीक है। एंड I hope कि आप समझ गए दो सुखने और गजलें, दो सुखने और मुकरियां समझ में आई या नहीं?
दो सुखने और गजल, गजल और मुकरी, यहाँ पर ओके है सब कुछ, किसी को कोई कंफ्यूजन तो नहीं रहा कि दो सुखना क्या होता है और मुकरी क्या होती है?
नहीं सर, आगे समझ।
ओके, चलिए ठीक है। इसके अलावा थोड़ी सी चीजें इतिहास परक ग्रंथ है देखना, इनके दो ही, तारीख अलाई और तुगलकनामा, इनको भी याद रखिएगा। कई बार ऐसे भी प्रश्न पूछा जाता है कि ameer khusro के इतिहास से संबंधित ग्रंथ जो है वो कौन से रहे हैं, तो फिर आपको याद रख लेना तारीख अलाई और तुगलकनामा। जबकि अगर आपको ऐसे साहित्यिक ग्रंथों की बात पूछी जाए तो फिर आपको ये अन्य ग्रंथों के नाम ही याद रख लेने हैं। इस्लामी और भारतीय संस्कृति का इनको क्या कहा जाता है देखना, इनको आपने याद रख लेना है। प्रतिनिधि कवि भी इन्हें ही कहा जाता है। इस्लामी और जो भारतीय संस्कृति रही है, या यूं कहें कि हिंदू और इस्लामी समन्वित संस्कृति का प्रथम कवि किसे माना जाता है, ये भी khusro को ही माना जाता है। और खड़ी बोली हिंदी का आदि कवि भी हमने इसे ही माना था, ठीक है। साथ ही साथ आपको याद रख लेना है कि अगर ameer khusro की भाषा से संबंधित आपको प्रश्न पूछा जाए तो फिर आपको क्या याद रख लेना है, तो फिर आपको याद रख लेना है कि इनकी भाषा ब्रज और अवधि को मिलाकर काव्य रचना इन्होंने की थी, ठीक है, ब्रज और अवधि को मिला के। अब यहाँ पर इनकी प्रसिद्ध पंक्तियां रखी गई हैं, इनको एक बार आप देख लीजिए। हालांकि इसके अलावा और भी पंक्तियां आपको मिलेंगी, लेकिन ये पंक्तियां भी आप याद जरूर रखें, ये इनकी मोस्ट इंपॉर्टेंट पंक्तियों में से हैं, ठीक है। एक थाल मोती से भरा जिसके सिर पर औंधा धरा, चारों ओर वह थाल फिरे मोती उससे एक न गिरे, पहेली, ठीक है। एक नार ने अचरज किया सांप मारी पिंजड़े में दिया, एक नार पिया को भयानी तनवा को सरगो ज्यों पानी, गोरी सोवे सेज पर मुख पर डारे केस, चल khusro कर अपने रहन भई चहुं देश, मेरा जोबना नवेलरा भयो है गुलाल। ये वाली पंक्ति भी इसकी महत्वपूर्ण है देखना, इसको भी याद रखिएगा। इसके अलावा इनकी एक बहुत ही महत्वपूर्ण गजल है, जिहाले मिस्किन मकुन तगाफुल दुराए नैना, ठीक है। ये वाली पंक्ति भी मोस्ट इंपॉर्टेंट है, देखिए देखिए। और इसमें आगे ये भी कहते हैं, सखी पिया को जो मैं न देखूं तो कैसे काटूं अंधेरी रतियां। ये वाली शायद इसमें थी या नहीं थी, नहीं है। आ, वैसे तो ये पंक्ति इसकी मोस्ट इंपॉर्टेंट है, इसको भी आप देखिएगा एक बार, है ना। सखी पिया को जो मैं न देखूं तो कैसे काटूं अंधेरी रतियां, ये वाली पंक्ति इसकी मोस्ट इंपॉर्टेंट पंक्ति है, इसको आपको याद रखना है। अच्छा, यहाँ पर लिखा हुआ है, देखिए, इसको याद रखिए, है ना। यहाँ पर लिखा है जिहाले मिस्किन मकुन तगाफुल दुराए नैना, ये वाली जो इसकी रचना रही है, इसको आप एक बात जरूर देखिए, है ना, ये रचना इसकी महत्वपूर्ण है। एक मिनट, ओके, इसको आपने जरूर देखना है, देखना ये इसकी गजल है। यहाँ पर इसमें देखिए इसका अर्थ लास्ट में दिया हुआ है, यहाँ से इसको आखिरी वाली लाइन को ना जरूर देखना। ये पूछते हैं, सखी पिया को जो मैं ना देखूं तो कैसे काटूं अंधेरी रतियां, इसको जरूर याद रख लेना है, ये जरूरी हो जाएगा। ओके, तो ये था ameer khusro, इसका रचना संसार एंड साथ ही साथ इसके बारे में कुछ महत्वपूर्ण चीजें जिन्हें आपको याद रखना है। ठीक है, तो इसको याद रख लीजिए। और इनकी संपूर्ण जो रचनाएं हैं देखना, उनको khusro की हिंदी कविता के नाम से इसको क्या किया गया है, प्रकाशित किया गया है। ठीक है, रामकुमार वर्मा ने इन्हें अवधि का प्रथम कवि माना था। ये इनके बारे में अन्य जानकारियां हैं जिसको आपको याद रख लेना है। ठीक है, सबसे ज्यादा प्रसिद्धि इन्हें एक पहेलियों की रचना के कारण ही मिली थी, ये बात याद रखिए, है ना, महत्वपूर्ण हो जाएंगी ये बातें इनके बारे में। ओके, अब हम इसके बाद देखते हैं ameer khusro को लेकर के विद्वानों के मत क्या रहे हैं। ये वाला प्रश्न भी मोस्ट इंपॉर्टेंट है देखना, इसे भी आप जरूर याद रखिएगा। आचार्य रामचंद्र शुक्ल इनके बारे में क्या कहते हैं कि कबीर की अपेक्षा khusro का ध्यान जो है वो बोलचाल की भाषा की ओर अधिक था। मोस्ट है ये इंपॉर्टेंट, है ना। साथ ही साथ इनको लेकर के शुक्ल ने ये भी कहा था कि ये बड़े ही विनोदी स्वभाव के व्यक्ति रहे हैं, है ना। ये भी याद रखिएगा, विनोदी होता मतलब हंसी मजाक करने वाला कवि माना जाता है इसको, एंड सहृदय कवि। ये फारसी के बहुत अच्छे ग्रंथकार और अपने समय के नामी कवि हैं, शुक्ल ने इनके बारे में ये कहा था। ठीक है, ये भी ध्यान रखना। एक और पंक्ति कही है शुक्ल ने, देखिए इनके बारे में कि फारसी के अच्छे कवि थे, अच्छे ग्रंथकार और अपने समय के नामी कवि। विश्वनाथ त्रिपाठी ने इनको क्या कहा, khusro की भाषा हिंदी की आधुनिक काव्य भाषा के रूप में पूर्णतः प्रतिष्ठित होने का संकेत देती है। तो इन्होंने बोला कि भाई इनकी भाषा ऐसी है जो आधुनिक काव्य भाषा के रूप में पूर्ण रूप से प्रतिष्ठित होने का संकेत देती है। तो जरूरी है देखना ये भी। एंड डॉक्टर नगेंद्र क्या बोलते हैं कि जनजीवन के साथ घुल मिलकर काव्य रचना करने वाले कवियों में khusro का महत्वपूर्ण स्थान है। जनजीवन यानी कि जन सामान्य से, तो मनोरंजनपूर्ण साहित्य इसने रचा था, इसलिए इसको कहा गया कि भाई ये जनजीवन से जुड़ा हुआ लेखक है। ठीक है, इस बात को भी याद रखिए। तो ये कुछ महत्वपूर्ण लेखक रहे हैं जिन्होंने ameer khusro के बारे में पंक्तियां कही हैं। इन पंक्तियों को आप एक बार जरूर देखिए। यहाँ पर सबसे जरूरी पंक्तियां आचार्य शुक्ल की ही हो जाती हैं, तो इनको आप एक बार जरूर देखिएगा। ठीक है, ये महत्वपूर्ण है, है ना, तो इसको याद रखिए। कई बार क्या होता है कि ameer khusro की कुछ पंक्तियां आपको दे दी जाती हैं और उसमें पूछ लिया जाता है कि इनका अर्थ बताइए। जैसे इनकी प्रसिद्ध जो पहेलियां हैं ना, उनके अर्थ पूछ लेते हैं। जैसे एक थाल मोती से भरा वाली जो पहेली है उसका मतलब था आकाश, ठीक है। और एक था एक नार ने अचरज किया सांप मारी पिंजरे में दिया, जैसे दिया और बाती, उसको भी आपको पूछा जा सकता है। ठीक है, तो ये आपने याद रख लेना है, एक नार दो को ले बैठी, यानी कि जो आपका पजामा है, वैसी कुछ चीजें हैं, उनको थोड़ा सा देखिए, कई बार उसके बारे में भी प्रश्न पूछ लेते हैं कि भाई इसका क्या मीनिंग है, ठीक है। तो ये सारी चीजें हैं जो याद रखने लायक हो सकती हैं ameer khusro से, और इसके बाहर मुझे नहीं लगता कि ameer khusro से रिलेटेड कोई और प्रश्न आपको पूछा जाएगा। जो जो भी इसके बारे में सामान्य सी चीजें थी वो लगभग लगभग मैंने आपको सारी ही बता दी हैं, देखना। अगर कोई और चीज इसके अलावा छूट जाती है तो उसको भी आप एक बार जरूर देखिएगा कि इसके अलावा ऐसी कौन सी बात है जो मैंने आपको नहीं बताई है, ठीक है। पंक्तियां इसकी और भी हो सकती हैं, लेकिन मैंने आपको जो श्रेष्ठ पंक्तियां रही हैं इनकी उसके बारे में बताया है, है ना। बाकी और चीजें आपको खुद से देखनी है। ameer khusro और vidyapati से किसी भी एग्जाम में प्रश्न जरूर पूछा जाता है, चाहे आप टेट से लेकर के यूजीसी नेट तक का पेपर दीजिए, हर जगह आपको ameer khusro और vidyapati जरूर पूछे जाते हैं, देखना। तो ये ध्यान रख लेने हैं। आदिकाल सबसे इंपॉर्टेंट टॉपिक है वैसे, है ना। वैसे आदिकाल ही नहीं, पूरा का पूरा जो भी आपके पास टॉपिक है सभी टॉपिक से आपको समान क्वेश्चन बनते हैं उसकी मात्रा के आधार पर। चाहे कोई छोटा टॉपिक है तो वहां से भी प्रश्न बनेंगे, बड़ा टॉपिक है तो वहां से भी आते ही हैं प्रश्न, ठीक है। तो ये हो गया ameer khusro. अब हम देखते हैं vidyapati के बारे में, ठीक है। vidyapati भी एक बहुत ही जरूरी राइटर है देखना आदिकाल में। बहुत सारी चीजें हैं जो vidyapati से आपको याद रखनी है। तो सबसे पहले हम यहाँ पर देखेंगे vidyapati के बारे में इसका सामान्य सा परिचय। सामान्य परिचय में आपको पहली चीज तो ये याद रख लेनी है देखना कि जो vidyapati थे इनकी जो समय सीमा थी वो क्या थी, 1350 से लेकर के 1450, यानी कि पूरे 100 साल ये जिए। जन्म स्थान बिहार के दरभंगा जिले का विप्सी, कई जगह विस्पी है, कई जगह विप्सी है, ठीक है। डॉक्टर नगेंद्र की बुक में ये विस्पी है, वी स पी, इस तरीके से है। तो अब वैसे दोनों समान ही हैं, लेकिन फिर भी अगर आपको एग्जैक्टली पूछा जाए तो आप विस्पी लिख सकते हैं, जो डॉक्टर नगेंद्र के हिंदी साहित्य के इतिहास ग्रंथ में आपको नाम मिलेगा, ठीक है। और तिरहुत के शासक के आश्रय में ये रहे, ठीक है। गुरु थे इनके हरि मिश्र, ये भी आपने याद रख लेना है, देखना पूछ लेते हैं इस वाले नाम को भी, तो ये याद रखने वाली चीज है, है ना। दूसरी चीज क्या याद रखनी है इसमें, संप्रदाय, ये शैव संप्रदाय में दीक्षित थे और शिव भक्ति से संबंधित इनके कुछ पद मिलते हैं जिन्हें नचारी के नाम से जाना जाता है, इसको लिख लीजिएगा। नचारी के नाम से शैव भक्ति वाले पद जो है वो इनके मिलते हैं। लेकिन इन्होंने भले ही ये शैव रहे हों, कृष्ण गीत परंपरा का प्रवर्तन किया था हिंदी में। ये वाला प्रश्न भी आपको याद रख लेना है कि हिंदी में कृष्ण गीत परंपरा का प्रवर्तक किसे माना जाता है, ये vidyapati को ही माना जाता है। vidyapati ने जो पदावली नामक रचना रची है उसमें श्री कृष्ण का उल्लेख इन्होंने साधारण स्त्री पुरुष के रूप में किया है और वहीं से ये माना जाता है कि ये हिंदी में कृष्ण गीत परंपरा के प्रवर्तक भी रहे हैं, भले ही ये क्या रहे हैं, शैव रहे हों। ठीक है, इनके पिता थे गणपति देव, ये भी आप याद रखेंगे, महत्वपूर्ण है ये नाम भी, है ना, इसको याद रखना है। पिता कौन रहे? गणपति रहे। आश्रयदाता कौन थे? तिरहुत की राजा शिव सिंह और कीर्ति सिंह। तो ये बिहार की एक जगह रही है तिरहुत, देखना, जहाँ के ये शासक थे राजा शिव सिंह और कीर्ति सिंह और गणेश्वर। ठीक है, ये तीन रहे हैं इनके आश्रयदाता। लेकिन यहाँ पर आप देखेंगे कि जो आपके पास आचार्य रामचंद्र शुक्ल का हिंदी साहित्य का इतिहास ग्रंथ है, उसमें आपको सिंपली राजा शिव सिंह का ही जिक्र मिलता है कि इनके आश्रय में ही ये रहे थे। और पिछला जो पेपर हुआ था हमारा एक, उसमें इन दोनों ही आश्रयदाताओं का नाम दिया गया था कि ये किसके आश्रय में थे, राजा शिव सिंह के थे या कीर्ति सिंह के थे। तो उसमें शिव सिंह ठीक दिया हुआ था, जबकि कीर्ति सिंह के आश्रय में भी ये रहे थे। ठीक है, तो ये आपको याद रख लेना है कि इन तीनों के आश्रय में ये रहे, शिव सिंह, कीर्ति सिंह और गणेश्वर। ठीक है, ये बात याद रखिएगा, देखना इसके बारे में महत्वपूर्ण चीज है ये। ओके, अब जो अलग चीजें हैं इसके बारे में वो कौन-कौन सी थी, प्रमुख रचनाएं इसकी कितनी मानी जाती हैं, प्रमुख रचनाएं इसकी जो रही हैं वो आपको सिंपली याद रख लेनी है कि तीन रचनाएं ही इसकी महत्वपूर्ण मानी जाती है। कीर्तिलता, कीर्ति पताका, जो कीर्तिलता जो है वो इसने कीर्ति सिंह के लिए लिखी थी और कीर्ति पताका जो है वो शिव सिंह के लिए लिखी थी। ये याद रख लेना, शिव सिंह के लिए क्या थी, कीर्ति पताका, और कीर्ति सिंह के लिए कीर्तिलता, ये लिखी थी। और मैंने पहले भी कहा कि ये क्या रहे, कृष्ण गीत परंपरा में कृष्ण गीत परंपरा का प्रवर्तन इन्होंने किया था, तो वो थी पदावली। ये तीन ही रचनाएं इनकी प्रमुख रचनाएं मानी जाती हैं। इनमें से दो जो रचनाएं थी कीर्तिलता और कीर्ति पताका, ये अवहट्ट की रचनाएं थी। ठीक है, और पदावली इसकी मैथिली हिंदी में रचित रचना है। ये वाला प्रश्न भी इसका मोस्ट इंपॉर्टेंट है, है ना। तो ये बात आप ध्यान में रखिएगा vidyapati के बारे में। ओके, ये इसकी प्रसिद्ध रचनाएं मानी जाती हैं। इसके अलावा अगर हम बात करें कि अमीर, ये जो vidyapati रहे हैं, इनकी कौन-कौन सी उपाधियां हैं, तो इन्होंने स्वयं को जो उपाधि दी थी वो दी थी खेलन कवि की उपाधि। ठीक है, ये याद रख लेना, जो खुद इन्होंने दी थी वो है खेलन कवि। अन्य जो उपाधियां रही हैं उनमें से मैथिल कोकिल पदावली के चलते कहा गया है, और ये मैथिल कोकिल सर्वमान्य मतानुसार ही है। आचार्य रामचंद्र शुक्ल ने भी अपने हिंदी साहित्य के इतिहास में कहा है कि इन्हें मैथिल कोकिल की संज्ञा जो है वो पदावली के चलते ही मिली है। ठीक है, ये याद रखना है आपको।
ओके, साथ ही साथ आपको ये भी याद रख लेना है कि मैथिली भाषा में सबसे सरस काव्य रचना के कारण ही इन्हें क्या कहा गया है, मैथिल कोकिल की संज्ञा जो है वो दी गई है। ठीक है, साथ ही साथ याद रखेंगे कि ये जो रचना रही थी देखना पदावली, इसमें इन्होंने क्या किया, जयदेव की रचना रही है एक गीत गोविंद। कौन सी रचना रही है देखना, गीत गोविंद। तो इस जयदेव के द्वारा रचित गीत गोविंद का अनुसरण इन्होंने किया था किसमें, पदावली में। ठीक है, और इसके अनुकरण के आधारित आधार पर ही इसको क्या नाम मिला एक और, अभिनव जयदेव। कि भाई जिस तरीके से जयदेव ने गीत गोविंद की रचना की, वैसे ही vidyapati ने क्या कर दिया, vidyapati ने पदावली की रचना जो है उसी जयदेव की गीत गोविंद के अनुकरण पर ही किया है, इसलिए इसे अभिनव जयदेव की संज्ञा जो है वो दी जानी चाहिए। ये नाम इसका जरूरी है देखना, इसको भी याद रखिएगा, अभिनव जयदेव। ये भी हो गई दूसरी उपाधि। इसके साथ साथ इन्हें कविशेखर की संज्ञा भी दी गई है, या नव कविशेखर। ठीक है, एक ही बात है देखना, ये कविशेखर या नव कविशेखर, कुछ इतिहासकारों ने इन्हें ये भी संज्ञा दी है। ठीक है, तो ये बात आप यहाँ पर याद रखिएगा, है ना। ये हो गया। इसके अलावा इन्हें कवि कंठहार की संज्ञा भी दी गई, पंचानन और दशावधान, ये भी इनकी उपाधियां मानी जाती हैं। तो ये सारी की सारी चीजें आपको याद रख लेनी है। एंड इन्हें जातीय कवि की संज्ञा किसने दी थी vidyapati को, ये दी थी डॉक्टर बच्चन सिंह ने, लेकिन इन्होंने इसे कैसा कवि माना था, अपभ्रंश का जातीय कवि कहा था। ये बात इसके बारे में आप जरूर याद रखिएगा। ठीक है, ओके। अगर आपको ऐसा प्रश्न पूछा जाए कि इनके प्रशंसकों द्वारा इनको कुल कितनी उपाधियां दी गई हैं, तो 16 उपाधियां इन्हें प्रदान की गई हैं। ठीक है, ये बात याद रख लेना है आपको। ठीक हो गया, ये था इसका सामान्य सा परिचय। टोटल उपाधियों की संख्या अगर पूछी जाए तो वो 16 है, उनमें से मुख्य उपाधियां यहाँ पर बता दी गई हैं, इनको आप याद रखिए। इसके अलावा यहाँ पर और कोई चीज इनके बारे में याद रखने की जरूरत आपको नहीं पड़ेगी। ठीक हो गया। अब यहाँ पर आगे देखते हैं इनकी प्रमुख जो कृतियां रही हैं उनके बारे में। vidyapati ने तीन भाषाओं में रचनाएं रची हैं, संस्कृत, अवहट्ट और मैथिली। मैथिली में थी पदावली, एकमात्र रचना, ठीक है, और अवहट्ट में थी कीर्तिलता और कीर्ति पताका, यहाँ पर लिखी हुई है देखना ये। एंड गोरक्ष विजय मैथिली हिंदी में रचित है। एंड साथ ही साथ संस्कृत में इनकी जो रचना रही है वो ज्यादा इंपॉर्टेंट है, जिसमें शैव सर्वस्व सार है, गंगा वाक्यावली है, दुर्गा दुर्गा भक्ति तरंगनी है, दान वाक्यवली, पुरुष परीक्षा। ये पुरुष परीक्षा जो है पुराने पेपर में पूछी गई है, देखना। भू परिक्रमा को पहले पूछा गया है, विभाग सार को पूछा गया है, तो इनको आप थोड़ा सा याद रखिएगा। याद रख लेने वाली बात यहाँ पर और भी है देखना कि जो कीर्तिलता और कीर्ति पताका है, इसमें आप ये याद रखेंगे कि जो कीर्तिलता इनकी रचना रही है, ये इनकी एक महत्वपूर्ण रचना रही है देखना, जिसमें इन्होंने जो जौनपुर रहा है, जौनपुर शहर, उसका रोचक वर्णन किया है। ठीक है, कहाँ का जिक्र था इसमें? जौनपुर नगर का चित्रण इन्होंने इस रचना के माध्यम से किया है। और साथ ही साथ आप ये भी याद रखिएगा कि इसने अवहट्ट को क्या कहा था, देसिल बअन्ना कहा था। ये चीज आप पहले पढ़ चुके हैं, ठीक है, इसको बताने की जरूरत बार बार नहीं है। देसिल बअन्ना इसने कहा था और इसी से शुक्ल ने देशी भाषा शब्द जो है वो इनसे ग्रहण किया था। इसने कहा था कि देसिल बअन्ना सब जन मिठा, तय तैसन जपो अवट्ठा। इस तरीके से ये पंक्ति इन्होंने कही है, देखना, इसको आप जरूर याद रखिए, ये भी महत्वपूर्ण है। साथ ही साथ आपको याद रख लेना है कि कीर्तिलता की रचना इसने किस संवाद में की थी, भृंग भृंगी संवाद में की है। जैसे हमने इससे पहले पढ़ा ना कि वो शुक शुकी संवाद में रचना रची थी किसकी, पृथ्वीराज रासो की, है ना, लेकिन इसकी रचना इन्होंने भृंग भृंगी यानी कि भंवरों के संवाद में की है। ये हजारी प्रसाद द्विवेदी ने ही माना है। तो जो आपका पृथ्वीराज रासो था उसके बारे में भी हजारी प्रसाद द्विवेदी ने ही कहा था कि ये रचना जो है वो किसमें हुई है, शुक शुकी संवाद में यानी कि तोता मैना के संवाद में हुई है। जबकि जो आपका कीर्तिलता है इसकी जो रचना हुई है ये किसमें हुई है, ये हुई है आपकी भृंग भृंगी संवाद में। ठीक है, इसको याद रखिएगा। एंड कई बार ऐसा भी प्रश्न पूछ लेते हैं देखना कि हिंदी में कृष्ण को काव्य का विषय बनाने का श्रेय सबसे पहले किसे दिया जाता है। अगर ऐसा प्रश्न पूछा जाए कि हिंदी में कृष्ण को जो आपका काव्य का विषय बनाने का श्रेय मिलता है तो ये vidyapati को ही दिया जाता है। ये बात भी आप याद रखेंगे, है ना। ये आपका vidyapati यहाँ पर समाप्त। तो यही बातें हैं जो vidyapati से रिलेटेड आपको याद रखनी है। इसके अलावा इनसे कोई खास बात आपको याद रखने की जरूरत नहीं है। कोई भी एग्जाम हो, हर एक परीक्षा में आपको इस तरीके से ही प्रश्न जो है वो पूछे जाते हैं इन दोनों ही रचनाकारों से। ठीक है, अब यहाँ पर कुछ अन्य चीजें हैं जिनको आपको थोड़ा सा और याद रख लेना है। देखिए, vidyapati को लेकर के विद्वानों के कुछ मत रहे हैं, उनको आपने एक बार जरूर देखना है। सबसे पहले आता है कि इन्हें श्रृंगार रस का कवि कहा जाता है। इस संदर्भ में हजारी प्रसाद द्विवेदी ने क्या कहा था कि ये श्रृंगार रस के सिद्ध वाक कवि हैं। ये याद रखिएगा, ये श्रृंगार रस के सिद्ध वाक कवि हैं। ये बात किसने कही थी? ये बात कही थी हजारी प्रसाद द्विवेदी ने। ठीक है, इसको आप याद रखिएगा। ये कौन कह रहे हैं? हजारी प्रसाद द्विवेदी रहे, कह रहे हैं कि भाई ये श्रृंगार रस के सिद्ध वाक कवि रहे हैं। हिंदी में इन्हें कृष्ण गीत परंपरा का प्रवर्तक माना जाता है। ये मैंने आपको पहले ही बता दिया कि कृष्ण को काव्य का विषय बनाने वाले पहले लेखक vidyapati ही माने जाते हैं। ठीक है, साथ ही साथ कीर्तिलता की रचना भृंग भृंगी संवाद में हुई, ये भी हजारी प्रसाद द्विवेदी ने ही माना। इसमें कीर्ति सिंह की वीरता का वर्णन है, ये मैंने पहले ही बता दिया। कीर्ति पताका में शिव सिंह की वीरता के साथ साथ उदारता का वर्णन भी मिलता है। पदावली के आधार पर इन्हें मैथिल कोकिल व श्रृंगारी कवि भी कहा जाता है। ठीक है, ये बात याद रखिएगा। जो vidyapati के बारे में अन्य चीजें थी उसमें आपने इसको ऐड करना है। ठीक हो गया, तो ये बात हो गई। अब vidyapati को लेकर के अलग-अलग विद्वानों के अलग-अलग मत रहे हैं। कुछ विद्वानों का मानना ये है कि vidyapati जो है ये क्या है, श्रृंगारी है। कुछ विद्वानों का मानना ये है कि vidyapati भक्त कवि हैं, और कुछ विद्वान ये मानते हैं कि vidyapati कैसे लेखक रहे हैं, ये जो है आपके आ, आपका आध्यात्मिक रहे हैं। ठीक है, तो अब इनके बारे में हम देखते हैं कि कौन सा लेखक जो है इनको क्या मानते हैं। हालांकि यहाँ पर कुछ चीजें और इनके बारे में दी गई हैं, इसको पहले देख लीजिए। हरप्रसाद शास्त्री के अनुसार ये क्या है, पंचदेवो उपासक हैं। बच्चन सिंह इन्हें जातीय कवि कहते हैं, देखना। हजारी प्रसाद द्विवेदी श्रृंगार रस के सिद्ध वाक कवि कहते हैं। शुक्ल vidyapati को कृष्ण भक्तों की परंपरा में नहीं समझते हैं, तो इन्होंने बोला कि ये भक्त कवि नहीं है। कुछ ने भक्त माना, कुछ ने श्रृंगारी माना, कुछ इसको रहस्यवादी मानते हैं। ठीक है, आध्यात्मिक से मतलब था कि रहस्यवादिता की बात ये करते हैं, वो हम आगे देखेंगे। तो यहाँ पर शुक्ल ने तो बिल्कुल साफ मना कर दिया कि भाई इसे कृष्ण भक्तों की परंपरा में नहीं समझना चाहिए। ठीक है, तो ये वाली लाइन बहुत ही इंपॉर्टेंट है देखना। और इस संदर्भ में इनकी एक पंक्ति और भी आती है कि आध्यात्मिक रंग के चश्मे आजकल सस्ते हो गए हैं, उन्हें चढ़ाकर जैसे कुछ लोग गीत गोविंद के पदों को क्या कहते हैं कि वो आध्यात्मिक है, वैसे ही इसके इसको भी ये कहा गया है कि आध्यात्मिक रचना है, तो ऐसा नहीं है। इस तरीके की पंक्ति आती है और ये पंक्ति मोस्ट इंपॉर्टेंट पंक्ति है देखना इसके बारे में। ठीक है, निराला ने पदावली के पदों को नागिन की लहर कहा था और चैतन्य महाप्रभु जो है इनके पदों को सुनकर मूर्छित हो जाया करते थे। ये बात भी इनके बारे में कुछ ज्यादा महत्वपूर्ण बातें हैं जो यहाँ से आपको याद रखनी है। ठीक है, यहाँ पर हर एक लाइन से आपको एक एक प्रश्न जरूर मिल जाता है, इसको याद रखिएगा। ठीक है, अब यहाँ पर आगे आता है कि किसने क्या माना है इन्हें। ठीक है, यहाँ पर नहीं लिखा है शायद, बीच में हमसे कुछ छूट तो नहीं गई कहीं, कोई स्लाइड नहीं छूटी।
हाँ ये वाली देखिए, इधर यहां से हम आगे आ गए, इसको एक बार देखिए। तो सबसे पहले यहां पर विद्यापति जो है विद्वानों की नजर में रहे हैं, इनको याद जरूर रखना, ये मोस्ट इंपॉर्टेंट है और इसमें बिल्कुल ट्रिक भी साथ में नीचे लिखी हुई है, देखना, इसको आप ऐसे करके याद रखिएगा तो ज्यादा अच्छा रहेगा। सबसे पहले देखिए यहां पर विद्यापति को भक्त कवि न मानकर श्रृंगारी कवि मानते हैं। यहाँ पर श्रृंगार की वर्तनी को ठीक करना है आपने, श्रृंगार की वर्तनी ऐसे होगी, ठीक है। तो श्रृंगारी किन किन लोगों ने माना है, इसको याद रखने की ट्रिक है। यहाँ पर देखिए, हरे राम झा ने सुभद्रा का श्रृंगार किया। बस बहुत ही सिंपल सी ट्रिक है देखना कि कौन से ऐसे लेखक हैं जो विद्यापति को श्रृंगारी मानते हैं। तो हरे से याद रख लेना है हर प्रसाद शास्त्री, ठीक है, हरे से हर प्रसाद शास्त्री। राम से राम कुमार वर्मा, राम वृक्ष बेनीपुरी, हरि राम, मतलब सभी रामों ने क्या किया, सुभद्रा का श्रृंगार किया, ठीक है। रामचंद्र शुक्ल हो गया, राम कुमार वर्मा हो गया, राम वृक्ष बेनीपुरी हो गया, तो राम से आएंगे तीन नाम, ठीक है। सुभद्रा से सुभद्रा झा हो गया और श्रृंगार से श्रृंगारी कवि इनको ये मानते हैं, ठीक है। तो यहां पर देखिए बहुत ही सिंपल सी ट्रिक है देखना, हरे राम झा ने क्या किया, सुभद्रा का श्रृंगार किया, ठीक है। तो तो यहां पर आप देखेंगे हरि से हरप्रसाद शास्त्री, राम से रामचंद्र शुक्ल, राम वृक्ष बेनीपुरी और राम कुमार वर्मा। इन्होंने बोला कि विद्यापति जो है वो श्रृंगारी कवि हैं, इन्हें भक्त कवि की परंपरा में नहीं समझना चाहिए, ठीक है। फिर आता है दूसरे नंबर पर जो मानते हैं कि भैया ये तो भक्त कवि हैं। इसमें भी एक ट्रिक है देखना, ब्रज के श्याम के भक्त हजार हैं, या फिर आप सिंपली ऐसे भी लिख सकते हैं ब्रजवासी श्याम के भक्त हजार हैं, ठीक है। ब्रज से आपको याद रख लेना है बाबू ब्रजनंदन सहाय, श्याम से श्याम सुंदर दास, भक्त से याद रख लेना है कि ये इनको भक्त कवि मानते हैं, और हजार से हजारी प्रसाद द्विवेदी। और इस तरीके से आपको ये वाला प्रश्न भी निकल जाएगा कि विद्यापति को भक्त कवियों की संज्ञा किसने दी थी। तो यहां पर आप याद रखेंगे देखना, तो ये बात किसने कही, विद्यापति को भक्त कवि किसने माना है, ये माना हजारी प्रसाद द्विवेदी ने, श्याम सुंदर दास ने और बाबू ब्रजनंदन सहाय ने। सिंपल सी ट्रिक है, ऐसे करके अगर आप इसको याद रखेंगे आप कभी भी इसको नहीं भूलने वाले हैं। लास्ट में कुछ लोगों का मानना यह है कि विद्यापति कैसे कवि हैं, रहस्यवादी कवि हैं, ठीक है। तो रहस्यवादी कवि इसको किस किसने माना, इसके लिए यहां पर ट्रिक लिखी है देखना, गिरी गुप्त मिश्री। गिरी से याद रख लेना है जॉर्ज ग्रियर्सन, गुप्त से नगेंद्रनाथ गुप्त और मिश्री से जनार्दन मिश्र। गुप्त से ही याद रख लेना है कि रहस्य क्या होता है, गुप्त होता है।
ठीक है, और यहीं से आपको ये ट्रिक भी याद हो जाएगी और आपको ये भी पता चल जाएगा कि कौन-कौन लेखक इसको रहस्यवादी मानते हैं, कौन से जो है वो भक्त कवि मानते हैं और कौन से श्रृंगारी कवि मानते हैं। तीन ट्रिक्स हैं, तीनों ट्रिक्स हैं आपके काम की हो सकती हैं। अगर आपने अलग तरीके से याद खुद से रखा है कि ऐसे करके भी इनको याद रख रखा जा सकता है कि भाई vidyapati आलोचकों की नजर में कैसे लेखक रहे हैं, तो कुछ का मानना है कि ये श्रृंगारी हैं, कुछ का मानना है कि ये भक्त कवि हैं और कुछ का मानना है कि ये रहस्यवादी कवि हैं। यहाँ पर हजारी प्रसाद द्विवेदी वाला कथन कई बार पूछ लेते हैं देखना, क्योंकि एक तरफ इन्होंने इसको क्या कहा है, एक तरफ इसको ये रहस्यवादी कवि सॉरी भक्त कवि मानते हैं, लेकिन दूसरी तरफ इन्होंने कहा है कि ये भक्ति के साथ साथ श्रृंगार रस के भी सिद्ध वाक कवि कहे जाते हैं। ठीक है, तो ये वाली पंक्ति थोड़ी सी इंपॉर्टेंट हो जाती है, इससे ये याद रखनी है। ओके, तो ये था vidyapati आलोचकों की नजर में। ठीक है, ध्यान रखिए इसको। ओके, चलिए इसके अलावा आगे कौन सी चीज है, आगे यहाँ पर इनकी प्रसिद्ध पंक्तियां हैं, इनको याद रखिएगा। देसिल बाना सब जन मिठा, तै तै सन जपो अवट्ठा, पुरुष कहानी हूं कहूं जसु पथावे पुन्नु। तो कहानी जो शब्द है ये कीर्तिलता को ही इसने कहा है, ये याद रखिएगा। कीर्तिलता को कहानी किसने कहा था, तो ये याद रखना है देखना, कीर्तिलता को कहानी कहने वाले जो विद्वान हैं ये vidyapati ही हैं। ठीक है, कीर्तिलता को इसने क्या कहा है, कहानी कहा है। बालचंद विद्या बहु भाषा दुहु नहीं लग गई दुर्जन हासा, ये भी कीर्तिलता की है। खने खने ने कौन अनुसराई। ठीक है, सरस वसंत समय भला पावली दक्षिण पवन वह धीरे। ठीक है, ये कुछ पंक्तियां हैं, इनको आप एक बार देखिए। बाकी पंक्तियां आपको लूसेंट सामान्य हिंदी की बुक में भी अगर कुछ इसकी vidyapati की पंक्तियां मिलती हैं उनको वहां से पढ़िए। और इसके अलावा आपके पास आपके पास जो बुक है, जिस भी बुक में जो भी पंक्तियां vidyapati के संदर्भ में हैं उनको एक बार जरूर देखिए। पंक्तियों से संबंधित प्रश्न आपको वहीं से ही मिल जाएंगे। ठीक है, यहाँ पर आपका आदिकाल अब लगभग लगभग समाप्त। अब आपके पास कोई भी रचनाकार ऐसा नहीं बचा जिसके बारे में मैंने शायद आपको न बताया हो। ठीक है, चाहे वो फागु काव्य हो, चाहे फिर आपका वो दूसरा गद्य साहित्य रहा हो, है ना, उन सब के बारे में हमने बात कर ली है, उनको आप एक बार जरूर देखिए। आदिकाल आपका अब समाप्त है, आगे जो है आपका आदिकाल का टेस्ट रहेगा। ठीक है, या फिर जो भी चीजें अभी तक आपने पढ़ी उन सबसे रिलेटेड आपका एक टेस्ट जरूर होगा। ओके, चलिए तो अभी के लिए इतना ही। अगर किसी ने कोई बात कहनी है तो आप कह सकते हैं। यहां तक ठीक है सब कुछ?
अ, जैसे इनको कृष्ण गीत परंपरा का प्रवर्तक माना जाता है तो कृष्ण अ, से रिलेटेड कृष्ण काव्य से रिलेटेड कोई इनका ग्रंथ भी है?
पदावली तो बता दिया, पदावली के आधार पर ही।
अच्छा पदावली।
हम्म
ठीक है सर।
पदावली के आधार पर ही तो ये क्या रहे, भक्त कवि बने ना, कृष्ण गीत परंपरा का प्रवर्तन हुआ उसी के आधार पर। ठीक है, चलिए ठीक है। रक्षिता ऑल ओके है यहाँ तक? ओके चलिए ठीक है, फिर आज के लिए इतना ही, बाकी मिलते हैं हम कल सुबह ठीक छह बजे। तब तक आप सभी लोग पढ़ते रहिए, पढ़ाते रहिए और मुस्कुराते रहिए। Bye bye, have a good day.